सब्सक्राइब फांड गुर्जी चैनल विद नोटिफिकेशन बेल फॉर आल इन्वेस्मेंट रिलेटेड वीडियोज हैपी नुएर दोस्तों स्वाधत आपका मेरी फांड गुर्जी चैनल में 2021 स्टार्ट हो गया है और मैं उपर वाले से दुआ करता हूँ कि आपका 2021 बहुत अच्छा जाए आपका इन्वेस्मेंट बहुत अच्छे से चले और चैनल को सब्सक्राइब करिए बेल आइकन के साथ में मैं भी आपकी हेल्फ हमेशा इसी तरह से करता रहूँगा और वीडियो अच्छे लेगे तो लाइक करके अपना प्यार सपोर्ट दिखा दीजेगा वीडियो के थमनेल से और टाइटल से आपके वीडियो को टॉपिक तो पता चली गया होगा कि आज की वीडियो में हम बेस्ट 5 मिड के उपर बात करने वाले हैं जो आप 2020 में अपने पोर्टपोलियो के अंदर SIP के लिए या फिर लमसम के रूप में इनको आप इनके अंदर जो है इन्वेस्ट कर सकते हो तो वीडियो के साथ मैं अंत तक बने रहेगा बहुत important points में बहुत deeply detail के साथ में ये वीडियो बना रहा हूँ और last वाला जो fund है वो मेरा favorite है और एक fund तो बहुत important और freshest में add किया है मैंने वो आपको देखना बहुत important है तो वीडियो काफी interesting होने वाली है वीडियो मागे बन्दी से पहले एक important update आपको देना चाहता हूँ अगर आपने अभी तक अपना demate account नहीं खोला है तो वीडियो के नीचे description में आप अपना demate account खोल सकते हो और अपना client id मुझे whatsapp करोगे तो मैं आपको अपने telegram group के अंदर add करके आपको जो भी questions होते हैं सवाल होते है markets related one to one आप उसे directly पूछ चकते हो मैं directly वहाँ पे like रहता हूँ तो यह service मैंने शुरू करी है वीडियो के नीचे description को check करो अपना demate account open करो और जुड़ जाओ मेरे साथ में मैं आपकी पूरी-पूरी health करने की कोशिश करूँगा तो आजाते है अपने topic के ओपर की बढ़िए ये midcap की जब कभी भी बात होती है तो कुछ ऐसे plan है जो मैं हर साल repeat करता हूँ जी हाँ अगर कुछ नए लोग ये वीडियो देख रहे हैं तो चलिए जादा आपका time लेंगे चलते है मेरे laptop के उपर और वीडियो का सबसे पहला fund में नीचे से start करूँगा नंबर 5 का जो fund मैंने रखा है वो आता है UTI family से UTI का midcap direct growth में आपको बोला चाहता हूँ कि ये एक अच्छा fund हो सकता है आपके लिए midcap category से इस fund के size की बात करें तो 4,491.13 crore आपको देखने के लिए मिलेगा expense issue की बात करें तो 1.22% आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है कि यहाँ हो और NAV की बात करें तो यहाँ पर 139.64 का आपको NAV यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा riskometer चो है, mortality high आपको यहाँ पर दिखा रहा है, अगली बात करें यहाँ पर मैं कुछ returns आपको दिखाना चाहूँ है इसके benchmark के सामने, तो Nifty 50 इसका benchmark है, 24.24% यहाँ पर आपको Nifty 50 निकाल करके दिया है, index की बात कर रहे है इस scheme की बात करें तो 33.59% यहाँ पर निकाल कर दिया है, चार्ट के उपर आप देख सकते हैं, जो blue only line यहाँ पर उठती हुई नजर आ रही है, यह इस scheme की है और yellow only line आपको इके index की है, और वहीं पगद return की बात करें तो SIP में अगर आप return कर रहे होते, तो analyze return की बात करें तो 72.29% का return यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल सकता था और 2 years के अंदर की बात करें तो 33.26% यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल सकता था, अगर यहाँ पर 3 years की बात करें, analyze return की तो 19.47% आपको देखने के लिए मिलेगा 5 years की बात करें तो यहाँ पर आपको 13.88% का रिटन देखने के ले मिलेगा अब यह इतना बड़ा रिटन कैसे मिला इसका जवाब है कि मार्केट के अंदर जिस तरह से COVID-19 की वज़े से मार्च, अप्रेल, माई, जून के टाइम पर जब गिरावट हो रही थी भायंकर वाली तो उस टाइम पर जिन लोगों ने SIP करी क्योंकि SIP मूड में बता रहा हूं SIP अगर आप करते तो ये रिटन आपको मिल सकता था तो उस टाइम पर जिन लोगों ने इन्वेस्ट किया उनके पैसे के उपर ये ग्रोथ मिली है इसलिए यहाँ पर एनुलाइज रिटन SIP के उपर मैं आपको बता रहा हूं तो इस तरह का रिटन आपको मिल सकता था अगर आप SIP के अंदर continue रखते उस टाइम से अभी का तो वन येर का रिटन आपको ये वाला देखने के लिए मिलता क्योंकि market जितनी तेजी से नीचे गई थी उतनी ही तेजी से sharply यहाँ पर recover भी हुई है और record high यहाँ पर daily बन रह अपोलो हॉस्पिटल आपको देखने के लिए मिलेगा और बहुत ही अच्छी अच्छी कंपने इन्फो ए सिटी यूनियन बैंक टाटा कंस्यूमर वर्ल्पूल आफ इंडिया तो fund manager ने काफी smartly आपके पैसे को diversify किया है mutual fund का यही benefit है कि आपका पैसा diversify रहता है तो चलिए यह था यहाँ पर UTI midcap जो मैं 500 नंबर पर रखना चाहूंगा आपके लिए बहुती बढ़िया plan है इसको आप ले सकते हो चौते plan की बात करें तो वाता है kotec family से kotec का energy equity direct growth plan यह मुझे काफी attractive दिखाई दे रहा था तो सोचा इसको भी आपको जरूर बता दूँ सबसे अच्छी बात यहाँ पर यह है कि fund size बहुत बढ़ा है 8600 54.14 करोड आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा expense ratio की बा आप से चो है वो charges लिए जा रहे तो काफी अच्छी बात अगर direct mood में आप लेते हो तो ना के बराबर आपका पैसा जो है वो जा रहा है company को और उसके बाद fund को काफी अच्छी तरी किसे manage किया जा रहा है क्रिसल ने इसको 3 star से rate किया है केवल क्रिसल ranking को देखकर कि आप अग mutual fund के अदर investment करने की सोचोगे तो थोड़ा से दोका खा सकते हो चलिए और कुछ important चीज़ों पर नज़र डालते हैं यहां पर इसको मिटर इसका भी mortality हाई है और यहां पर इसके investment location की बात करे ना तो 5.42% large cap में invest किया गया है 64.63% mid cap में है और 27.43% small cap में invest किया गया है तो यह एक अच्छा कासा mid cap है केवल जो है यहां पर 5.5% ही large cap के stocks यहां पर चुने गया है बाकि सारा का सारा पैसा जो है आपका mid cap में है small cap में है तो आप समझ सकते हो यह भी fund उनी की तरह risky हो सकता है और अच्छा return देने वाला भी हो सकता है दोनों हो सकता है तो चलिए अभी यहा बढ़िया returns निकाल के दिया है 23.55% का अपने इंडेक्स के सामने और वहीं पर इसके returns की बात करोगे तो annualized return भी इसका देखोगे न तो काफी बढ़िया तो यहां पर आप देख सकते है annualized return 60.78% आपको देखने के लिए मिलेगा 2 years के अंदर 18.2 का return आपको देखने के लिए म मुकाबल है तो कई लोग banking sector को बहुत safe and secure मानते हैं तो उनके लिए भी यह fund काफी अच्छा सावित हो सकता. AU, small finance, small finance companyों में सबसे बहतरीन company है, ICIC मेरा favorite bank, federal bank अच्छा है बट मैं track नहीं करता, access bank मेरा favorite RBL, union bank, state bank of India, बहुत बढ़िया growth दिखा रहा है, उसके बाद the rank of cement, मैं आपको बता रहा हूँ, इनके अंदर अभी भी बहुत सारा potential है grow करने का, और company की जो balance sheet है, वो काफी दमदार है, तो fund manager stock को ऐसे नहीं चुनते हैं, company का balance sheet देखते हैं, उसका पूरा background देखते हैं, earnings देखते हैं, fundamentals देखते हैं, promoter की holding देखते हैं, everything वो properly check करके ही आपके वहाँ पे stock चुनते हैं, ठीक हैं, तो ये भी fund मुझे काफी अच्छा लग, kotec emerging equity direct growth आप इसको consider कर सकते हो, अपने एक अच्छे midcap की तरह, अभी बात करेंगे, इस list के number 3, की number 3 पे जो plan मैंने रखा है, वो हमारी family में एक नया plan जो है, वो जुड़ा है, तो चलिए हम बात करते हैं, मैं बात कर रहा हूं, मेराई asset midcap fund की, ये fund अभी जो है, काफी अच्छी तरीके से grow कर रहा है, और बहुत अच्छा return जो है, निकाल कर दे रहा है अपने investors को, तो मेराई asset midcap direct growth plan की मैं बात कर रहा हूं, fund size की बात करें, तो 2951.36 करोड आपको देखने के लिए है, NAV की बात करें, तो 14.092 आपको यहां पर देखने के लिए मिलेगा, riskometer सेम इसका भी आपको high देखने के लिए मिलेगा, यहां पर stock के अंदर 18% चो है, वो large cap stock चुने गए हैं, 60.66% आपको midcap देखने के लिए मिलेगा, और 15.94% आपको small cap देखने के लिए मिलेगा, होती है, आपकी भी investment strategy थोड़ी different होगी, तो ऐसी fund manager भी कुछ अलग दंग से सोचते हैं, अपने fund में कुछ experiment भी करते हैं, कुछ experience भी use करते हैं, और अच्छा return आपको निकाल करके देते हैं, तो चलिए इसके returns की भी बात कर लेते हैं, तो returns आपको जो बढ़िया बढ़िया परसेंट आपको देखने के लिए मिलेगा, returns की बात करोगे, तो fund अभी recently launch हुआ है, लेकिन fund के अंदर मुझे काफी potential दिखाई दे रहा है, stock selection की बात करें या फिर किसी और चीज की, तो अगर आपने आज से एक साल पीछे इसके अंदर SIP की होती, तो आपको इसके अंदर जो है, तकरीबन annualized return जो है, वो 68.96% का देखने के लिए मिल सकता था, चलिए अभी बात करेंगे इसके कुछ portfolio की, तो portfolio पर जब आप जाओगे, तो मैं या पर सबसे पहले sector wise कर लेता हूँ, sector wise आप जाओगे तो आप देख सकते हो, जो bank आपको दूसरे के अंदर देखने के सेम उसी टाइप के banks यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगे, AU Small Finance हट गया है, बागी बैंक सारे सेम है, Nactoforma, Ifka Lab, Ajantaforma बहुत बढ़ी आप बड़ी कंपनी है, रोसरी, बायो टेक, ये वाला जो IPO है इसके पर मैंने वीडियो बनाया था, और बहुत धमाके तर लिस्टिंग पर मैंने रखा है आपके लिए वादा, DSP Family से, अब Mid Cap की बात हो, DSP का नाम ना आयो, तो ऐसा कैसे हो सकता है, तो चलिए बात कर लेते हैं, सबसे पहले बात करेंगे, प्लान के कुछ मेंन में डीटेल की, तो सबसे पहले fund size की मैं हमेशा बात करता हूँ, क्योंकि fund size बहुत 90% का आपको expense यहाँ पर देना पड़ेगा, 89% है, तो 0.89% आपको total expense यहाँ पर देना पड़ेगा, मतब 1% से थोड़ा सा कम, तो सही है, 1% के आसबस अगर आपका expense लगता है, आपका fund अच्छी तरगी से manage किया जाता है, बढ़िया return आपको निकाल कर अगर मिलता है, consistently return मिल तो मेरे तरब से 1% देने में कोई दिक्कत नहीं, मैं 2% भी दे सकता हूँ, तो चलिए, यहाँ पर अगर NAV की बात करें तो 74.368 आपको यहाँ पर देखने कले मिलेगा, कृसल इसको 4 स्टार से rate किया बाई, और उसके बाद यहाँ पर आप देखोगे, तो large cap के अंदर 11.18%, मनब large cap के अंदर थोड़ा सा यहाँ पर भी exposure जादा कर रखाया, और यहाँ पर जो mid cap stocks हैं, वो 61.51% invest किया गया है, 10.08% small cap में किया गया है, यहाँ पर nifty mid cap 100 हमेशा की तरह 22.59% रहेगा, लेकिन scheme ने बढ़िया रिटन निकाल के दिया है, अपने benchmark के सामने, 24.55% का, 3 years का ज चलिए 1 year के रिटन की बात करें तो 52.47% आपको देखने के लिए मिलेगा, 2 years के अंदर 27.52% का रिटन देखने के लिए मिलेगा, 3 years के अंदर 18.1% का रिटन आपको देखने के लिए मिलेगा, 5 years के अंदर आपको 14.97% का रिटन देखने के लिए मिलेगा, तो कुछ इस तरह क कमाल का return आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा अगर इसके portfolio का आप देखोगे न तो बहतरीन स्टॉक से भरा हुआ है चोला मंदलम investment finance, मैनापुरा finance और max finance banking sector में आपको यहाँ पर city union bank, HDFC federal bank देखने के लिए मिलेगा अच्छा combination है share का तो यहाँ पर मैं बोलूँगा कि DSP midcap भी आपके लिए बढ़िया option हो सकता है तो यह तो number 2 की जगा बनाता है इसमें कोई शक नहीं है अभी बात करेंगे इस list की number 1 की और मेरे पुराने subscriber थोड़ा थोड़ा smile दे रहे हैं अगर आप एक बढ़िया midcap चाहते हो तो एकसिस midcap भी आपके लिए बहुत बढ़िया प्लान हो सकता है consistent return देने के लिए जाना जाता है बहतरीन management के लिए जाना जाता है और बहुत अच्छा लोगों को अभी तक return निकाल कर दिया है disappointment नहीं किया है चलिए बात करेंगा एकसिस midcap की तो यहाँ पर आप इसके screen को जी देखोगे तो आपको हर जगा हरा बरा नजर आएगा सबसे पहले तो आप यहाँ पर fund size देख लिए 7,877.53 क्रोड आपको यहाँ पर fund size देखने के लिए मिलेगा मतलब कि आप समझ सकते हो कि fund से इस कितना बड़ा है और उसका expense की बात करें ना तो यहाँ पर 0.55% का total expense आपसे लिया जाता है मतलब आधा परसेंट एक परसेंट भी नहीं आधा परसेंट आपसे fund management के लिए लिया जा रहा है तो बहुत अच्छी बात है NAV की बात करें उसके बाद NAV की बात करें तो 54.23 यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगी Crystal ने इसको 5 stars rate किया तो यह बहुत बड़ी बात है fund काफी time से 5 star के साथ में carry on कर रहा है और यहाँ पर fund की management है वो जबरदस्त है 11.79% जो है वो large cap में invested किया गया है बहुत ही smartly manage किया गया यहाँ पर जो mid cap stocks आपको देखने के लिए मिलेगे उसके अंदर 65.69% आपको देखने के लिए मिलेगा और small cap के अंदर थोड़ा कम रखा गया है 7.74% जो है small cap को दिया गया है बात के लिए index के सामने इसके returns की तो आप देख सकते हो S&PBS से mid cap यहाँ पर 20.65% का return निकाल कर दिया है अपने investors को और वहीं इस active manage scheme की बात करें तो 26.56% का return निकाल कर दिया है और return की बात कर ले तो बिलकुन कमाल का return आपको evergreen return यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा अगर आप S&P करते हैं तो इसके अंदर annualized return की बात करेंगे 1 year के अंदर 54.82% का return आपको निकाल कर देगा यह scheme और 2 years के अंदर अगर आपने investment की होती तो यहाँ पर आपको 30.49% का return देखने के लिए मिलेगा और 3 years की बात करें तो 22.24% का return निकाल कर देता अगर 5 years की बात करें तो 19.35% का return निकाल कर यह scheme आपको देता और उसके बाद आपको इसका portfolio कैसे भूल सकते हैं portfolio तो आपको देखना ही पड़ेगा इफका laboratory, cadillap, आप देखो तो इसकी कितनी बढ़िया बढ़िया pharmaceutical company यहाँ पर चुन रखी है banking से भी सबसे दिगज बैंक को यहाँ पर चुन रखा है NBFC से भी बढ़िया बढ़िया चोला मंदना बजाज finance यह तो था ही नहीं इसी के बाद एको बजाज finance भी यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा और IT सेक्टर से भी यहाँ पर दिगज को चुन रखा है तो fund manager ने आपके portfolio के अंदर काफी बढ़िये बढ़िये stock जो है वो रखे है जिसकी वज़े से यह access mid cap जो है काफी अच्छा return देता है और गिरती हुई market में आपको अच्छा जो है स्थिरता प्रदान करता है आपको fund guru जी की investment related videos की notification आपको मिलती रहेगी आज के लिए कुछ इतना ही दा थैंक्यू फॉर वाचिंग जैहिन बंदे माधरम